जर्या के कोईरी बांद सत्मुर्वा के रहने वाली एक वृद्ध महिला की मौट ट्रैफिक जाम के कारण हो गई वही मृता के पती ने बताया कि हमारी पत्नी की तब्यद कुछ दिन से ठीक नहीं थी जिसका इलाज पहले से चल रहा था वही आद सुबा अचानक मेरी पत्नी की तब्यद बिगड़ गई जिसे मैंने आनलफानन में एम्बुलेंस से स्थानी अस्पतार ले जाया जा रहा था उसे उक्रम में जरिया के बाटा मोड के पास ट्रैफिक जाम रहा यह जाम काफी देर तक रही वही मृता के पती ने काफी जाम हटाने की लोगों से गुहार लगाए लेकिन जाम नहीं हट पाए जिसकारण विद्ध महिला की मौत होगे वहीं रोते भी लगते मृतक के पती ने बताया कि अगर ट्राइफिक जाम नहीं रहती तो आज हमारी पत्नी जिन्दा रहती वहीं परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है पानी पी है हो डिक लिए है समझे ने सब कुछ दिये है और हमको लगा ठीक है बिलकुल और अग्दम प्रास बलागार सब चल रहा था सब हाथ सब कुछ चल रहा था फिर हम सोचे इसको जाके अब थोड़ा लगता है थड़ा ज्यादा तो चल नर्सिंगों में भर्ती कर दें है यहां से इंबुलोंज बलाएं विम्द्द बला करके लिए जा रहे थे उन रस्तवे में जाम हो गया थोड़ा सब्जे रहे ले बाता मुडवा में सब्सक्राइ अब पूरा राष्टा जाम था नहीं समझे क्या बोले जगरा भी हो गया किसी से आ आ आ गारी नहीं हटात सब कुछ किया समझे नहीं है वो भी देखा बोला ले चलिए वह इसी टेंपू का जाम था वही सब तेंपू मोटर साइकिल इसब पूरा जाम हो गया यहां से लेकर गुप्ता बेल्डिंग तब लेकर लेकर जा एक है अम्भोलेंश आलेकर जा रहे थे लाइफलैन में चाहिए इस भागानिया में तो घुतकर घृज़ा कर देखा बोला कि खत्म होगा कि ने तो खर आदा घंटा से कम नहीं रहे सेर जादे होगा कम नहीं होगा पहुं जाता तो मिर्था की बज जाती समझेने सेर कि आप बोला जाए यहां परसासन भी वैसी है आदमी भी वहां कोई सी है क्या बोलिएगा जाम में इंबुलेंस वाला भी सावित्री देवी कितना उमर होगा उमर साथ 65 से कब नहीं होगा साए हमरा हमरा एक 72 हो रहा है एक गया परसा चौधरी